महोदय तीस साल से इस देश में अस्थिर्ता चल रही तीस साल से इस देश की जनता ने किसी भी एक दल को बहुमत नहीं दिया था और आजाकिदी के बाद कभी भी इस देश की जनता ने किसी गैर कॉंग्रेसी दल को बहुमत नहीं दिया था इस सारी बातों को 2014 के चुनाओं में कस्मीर से कन्याकुमारी और असाम से ध्वारिका कर पुरे देश की जनता ने एक मैंडेट देकर ध्वंस्त कर दिया पहली बार आजादी के बाद किसी घ्यर कॉंगरेसी दल की सरकार वनी और वो भारतिय जनता पार्टी की सरकार देश को आगे ले जाएए आप इस देश के जनता के मन में जो सारे सवाल है इस देश की जो समस्या हैं इसका समाधान डूंगे और ये मैंडेट अपने आप में एक बहुत बड़ा इंत्यासिक मैंडेट था मगर मैंडेट सिर्फ भारतिय जनता पार्टी को मिला था